रिकॉर्ड बुक में आपका स्वाधत है इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप रिकॉर्ड बुक में स्टेटस फीचर का कैसे इस्तिमाल कर सकते हैं रिकॉर्ड बुक एक डिजिटल रिजिस्टर आप है जो आपके ट्रेडिशनल रिजिस्टर को रिप्लेस करता है इस app में आपको कई सारे premium features बिल्कुल फ्री में मिलते हैं जैसे की status इस feature से आप अपने task को easily track कर सकते हैं चलिए देखते हैं कि आप status feature का कैसे इस्तमाल कर सकते हैं सबसे पहले record book app खोलिए और वो register open कीजिए जिसमें आप status type यूज़ करना चाते हैं फिर edit column पे click कीजिए और status select कीजिए फिर आपको status options मिलेंगे new और completed ये दोनो by default status हैं लेकिन आप इनको edit कर सकते हैं और custom status भी जितना चाहे add कर सकते हैं status tab add करने के लिए या edit करने के लिए जब आप screen पर होते हैं तो add new status बटन पर click कीजिए status का नाम लिखिए और एक color select कीजिए जिससे की आपके लिए status को color देखकर पहचानना आसान हो जाए जैसे completed task के लिए green color इस तरह से आप जितने चाहे status बना सकते हैं किसी भी status को edit करने के लिए आप इन three dots dot button पर click करें जब आप proceed button पर click करते हैं उसके बाद भी अगर आपको कभी इसे edit करने की ज़रुरत पढ़ती है तो भी आप बहुत आसानी से ये कर सकते हैं अपने जिस column को status के लिए select किया है आप उस column के किसी भी cell पर click करें और edit button पर click करें फिर आप जैसे चाहे edit कर सकते हैं इस feature को आप बहुत तरह से use कर सकते हैं shopkeepers अपनी order delivery का track रख सकते हैं teachers अपने student के projects वगे रख के submissions के record रख सकते हैं और managers अपने employees को दिये गए task को भी आसानी से track कर सकते हैं record book यूज करें और इन features का lab उठाएं बिलकुल free में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद